अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube channel. So आज की रेसिपी में हम बना रहे हैं reshmi chicken handi. तो चलिए जी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने chicken को मैरिनेट करना है, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप दही ले लिया है। इसको हम एक बाउल में शिफ्ट कर देंगे। इसके बाद जी इसके अंदर जाएगा टू टेबल स्पून फ्रेश क्रीम। इसके बाद जी हम ऐड करेंगे वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टेबल स्पून सिरका या लीमू का रस, वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और वन टेबल स्पून इसमें जाएगा कुकिंग ऑयल। इसके बाद जी इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमने इसके अंदर chicken को ऐड कर देना है। यहाँ पे मैं 750 ग्राम chicken यूज़ कर रही हूँ, आधा किलो से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। आप इसको विदाउट बोन भी बना सकते हैं। इसके बाद जी हमने इसको कवर करके मैरिनेट होने के लिए छोड़ देना है एटलीस्ट टू आवर्स के लिए। अब जब तक मैरिनेट हो रही है chicken, हम यहाँ पे दूसरे काम कर लेते हैं। मैंने थोड़े से ऑयल में जो है तीन मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज शामिल कर दी है। प्याज को हमने ट्रांसलूसेंट कर लेना है, मतलब सॉफ्ट सा कर लेना है। और उसके बाद हमने इसके अंदर ऐड करनी है दो कटी हुई हरी मिर्चें और बारह से पंद्रह काजू। इसके बाद जी हमने इसको जो है दो मिनट के लिए सौते करना है और सौते करने के बाद हमने इसको थोड़ा सा पहले ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद हमने इसको ब्लेंडर में पीस लेना है, यानी कि इसकी हमने अच्छी सी स्मूथ सी पेस्ट बना लेनी है। इसके बाद जी उसी पैन में हमने हाफ़ कप जो है ऑयल शामिल करना है और फिर जाएगा जी इसमें वन टीस्पून ज़ीरा, दो लौंगे, एक बड़ी इलायची, एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पात का पत्ता और तीन इलायचियाँ। इन सारी चीज़ों को हमने डालकर एक से दो मिनट के लिए सौते करना है और फिर इसके अंदर हमने जो प्याज का मिक्सचर और बना के रखा था पेस्ट जो है वो हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। बस जी इसके बाद हमने इसको करना है मिक्स और मिक्स करने के बाद हमने इसको इतना कुक करना है कि ये अच्छी तरह से भुन जाए, मतलब इसका ऑयल जब तक सेपरेट ना हो जाए, इसका कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए, जब तक हमने इसको कुक करना है। दस से पंद्रह मिनट लग जाएंगे। इसके बाद जी हमने इसके अंदर मैरिनेट की हुई chicken ऐड करनी है और जो इसका दही का मिक्सचर जो बच जाएगा वो भी सारा इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। और फिर जी हमने इसको खुला छोड़ के पकाना है हाई फ्लेम पर दस मिनट के लिए, मीडियम टू हाई फ्लेम पर। और दस मिनट के बाद हमने इसका फ्लेम जो है वो मीडियम कर देना है और मीडियम फ्लेम पे रख के हमने इसको कवर करके कुक करना है तकरीबन तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद जी इसके अंदर हम हरा धनिया ऐड करेंगे और दो कटी हुई हरी मिर्चें ऐड करेंगे और एक कप जाएगा इसमें पानी और इसको फिर हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और फिर हमने इसको कवर करके कुक करना है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे।
पंद्रह मिनट के बाद जी इसका जो फ्लेम है हम इसको थोड़ा सा बढ़ा देंगे और इसको हम थोड़ा सा इसका जो पानी है वो रिड्यूस कर लेंगे। इसी दौरान हमने इसके अंदर ऐड करनी है वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर और वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा जाएगा इसके अंदर हरा धनिया और एक छोटी सी अदरक काट के डाल दें और वन टेबल स्पून फ्रेश क्रीम। इसके बाद जी बस इसको हमने करना है मिक्स और मिक्स करने के बाद जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए जब तक इसको कुक कर लें और फिर हम इसको निकाल के सर्व कर लेंगे। तो ये थी जी आज की रेसिपी। उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छी लगी होगी। किसी की दावत वगैरह करनी हो तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी जाके सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।